हेलो एवरीवन, आज मैं आपके लिए बहुत ही टेस्टी और आसान रेसिपी लेकर आई हूँ। और ना तो हम इसमें घी यूज़ करेंगे, ना मावा, ना चाशनी, ना कंडेंस मिल्क। फिर भी आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा सॉफ्ट और एकदम से मुंह में घुल जाने वाली मिठाई बनकर तैयार होती है और आप इसे व्रत में भी खा सकते हैं। तो चलिए जल्दी से बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 80 ग्राम मखाने लिए हैं। इसे फूल मखाने या फिर फॉक्स नट्स भी कहते हैं। इसे कढ़ाई में डाल देंगे और इसके ऊपर इस तरीके से जो काला सा पार्ट रहता है, यानी इसका जो छिलका होता है, इसे हम इस तरीके से उतार देंगे ताकि जब आप इससे मिठाई बनाएंगे तो वो एकदम वाइट बनेगी, उसमें हल्का सा भी कालापन नहीं आएगा। अब हम गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखेंगे और इसे इस तरीके से चलाते रहेंगे। तकरीबन सात से आठ मिनट लगे हैं मुझे इसे भूनते हुए। ये देखिए, जब मखाने इस तरीके से क्रंची हो जाएं, जब आप इन्हें फिंगर्स के बीच रखकर इस तरीके से तोड़ेंगे तो ये आसानी से टूट जाएंगे हल्के से क्रंच के साथ। तो समझ लीजिए कि मखाने अच्छे से भुन गए हैं। गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और अब हम इन्हें इस बोल में निकाल लेंगे। पहले इसे थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। उसके बाद जब ये हल्के से ठंडे हो गए हैं तो हम इसे इस ग्राइंडर जार में डाल देंगे। पहले हम आधे डाल रहे हैं और इन्हें अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। ये देखिए, अभी पूरी तरह से ग्राइंड नहीं हुए हैं तो मैं इसमें बाकी के मखाने भी डाल दूंगी और इन्हें पूरी तरह से अच्छे से एकदम फाइन पाउडर बना लेंगे। ये देखिए, आपको इसे बहुत अच्छे से ग्राइंड करना है। ये देखिए, हमारे जो फूल मखाने हैं अच्छे से ग्राइंड हो चुके हैं। अब इसी कढ़ाई में आधा कप काजू डाल देंगे। यहाँ पर मैं काजू टुकड़ा यूज़ कर रही हूँ, आप चाहें तो साबुत काजू भी डाल सकते हैं। और इन्हें भी लो फ्लेम पर बस एक से दो मिनट के लिए भून लेंगे। इनका कलर चेंज नहीं करना है, बस हल्के से गर्म हो गए हैं तो बस इतना ही काफ़ी है। गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और अब इस काजू को भी हम इस मखाने के पाउडर में डाल देंगे, यानी कि ग्राइंडर जार में डाल देंगे और इन्हें फिर से ग्राइंड कर लेंगे। अगर आप मखाने के साथ काजू को ग्राइंड करते हैं ना तो ये बहुत अच्छे से ग्राइंड हो जाते हैं। और अगर आप काजुओं को अलग से ग्राइंड करेंगे तो एक तो उसमें दाना रह जाता है, साथ ही उस वो ऑयल भी रिलीज़ कर देते हैं। कई बार स्टिकी से यानी चिपचिपे से हो जाते हैं और पूरी तरह से ग्राइंड भी नहीं होते। तो मखाने के साथ ग्राइंड करेंगे तो इस तरीके से देखिए बढ़िया सा पाउडर हो जाता है। अब इसमें आधा कप ही नारियल का बुरादा यानी कि desiccated coconut डाल देंगे। ये आपको मार्केट से आसानी से मिल जाता है और इसे भी सबको अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। ये देखिए, हमने इसका एकदम फाइन पाउडर बना लिया है। आप गैस पर कढ़ाई रखेंगे, इसमें दो कप दूध डाल देंगे। वेट में नापेंगे तो आधा लीटर दूध है। मैंने यहाँ पर फुल क्रीम और कच्चा दूध यूज़ किया है। आप चाहें तो उबला हुआ दूध भी यूज़ कर सकते हैं और जो भी आपके घर में रेगुलर दूध आता है आप इसमें वो डाल सकते हैं। इसमें आपको जो हल्का सा ऊपर से काला काला लग रहा होगा वो इसलिए क्योंकि हमने इसी कढ़ाई में ही मखाने और काजू भुने थे। और अब इसमें एक उबाल आने देंगे। देखिए, जैसे ही दूध में अच्छे से उबाल आ चुका है हम इसमें आधा कप चीनी डाल देंगे। आप चाहें तो यहाँ पर मिश्री डाल सकते हैं या फिर देसी खांड भी डाल सकते हैं। और ये देखिए, इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दूध में बढ़िया सा उबाल आ चुका है तो गैस का फ्लेम बिल्कुल लो कर देंगे। और अब हम इसमें ये मखाना, काजू और नारियल का मिक्सचर डाल देंगे और इसको लगातार इस तरीके से चलाते रहेंगे।
इस समय आपको गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखना है, क्योंकि एक तो ये अच्छे से पक जाएगा और दूसरा नीचे से जलेगा भी नहीं, और साथ ही ये जो मिक्सचर है ये दूध को बहुत अच्छे से एब्जॉर्ब कर लेता है। ये देखिए तीन से चार मिनट लगे हैं और इस मिक्सचर ने सारे दूध को एब्जॉर्ब कर लिया है और साथ ही ये कढ़ाई भी छोड़ने लग गया है। It means ये मिक्सचर बिल्कुल तैयार हो चुका है। इसमें हल्की सी आपको शाइन भी दिख रही है, क्योंकि जो काजू है और नारियल है उसमें अपना हल्का सा ऑयल भी रहता है, इसलिए हमने इस रेसिपी में कुछ भी ऑयल या घी का यूज़ नहीं किया है और ना ही आपको मावे की ज़रूरत है, ना ही कंडेंस milk की। और अब इसमें एक चौथाई छोटी चम्मच इलायची का पाउडर डाल देंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। ये हमारा डो जैसा तैयार हो गया है। अगर इसे हाथ के बीच रोल करके देखेंगे तो ये अच्छे से रोल हो रहा है, तो it means ये बिल्कुल तैयार है। तो बस गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। अब इस मिक्सचर को हम इस प्लेट में ट्रांसफ़र कर देंगे। आप चाहें तो प्लेट को भी ग्रीस कर सकते हैं हल्का सा घी लगाकर, पर हम यहाँ पर घी का बिल्कुल भी यूज़ नहीं कर रहे हैं, क्योंकि जो काजू होते हैं और मखाने और साथ ही जो नारियल होता है उसमें अपना भी ऑयल काफ़ी होता है, तो इसमें हमें बिल्कुल भी घी डालने की ज़रूरत नहीं रहती है। और अब हम इसे पहले स्पैचुला से इस तरीके से फ्लैटन कर देंगे और फिर बेलन से ऊपर से हल्का सा इस तरीके से रोल कर देंगे ताकि बिल्कुल इवन हो जाएगा। अब आप इसे चाहें तो चांदी के वर्क से गार्निश कर सकते हैं, ड्राई फ्रूट से गार्निश कर सकते हैं। मैं इसे कटे हुए पिस्ता से गार्निश कर रही हूँ। और इसके बाद बेलन से ऊपर से हल्का हल्का रोल कर देंगे, यानी ऊपर से हल्का सा बेलन चला देंगे तो जो ड्राई फ्रूट है वो अच्छे से अंदर सेट हो जाएगा। आधे घंटे के लिए इसे रूम टेम्परेचर पर ही छोड़ देंगे ताकि ये हल्की सी ड्राई हो जाएगी। आप चाहें तो इसे फ्रिज में भी रख सकते हैं। और ये देखिए आधे घंटे बाद ही जब ये हल्की सी ड्राई हो गई है तो हम इसे पीसेस में काट लेंगे। आप इसे अपनी मनपसंद पीसेस में काट सकते हैं, छोटे या बड़े, जैसा भी आप चाहें, या आप इसे लड्डू या पेड़ा भी बना सकते हैं इसी मिक्सचर के साथ। और ये देखिए जो इसके किनारे हमने अलग किए हैं, ये मैं आपको दिखा रही हूँ तोड़कर। देखिए कितनी बढ़िया बनी है, कितनी परफेक्ट ये मिठाई बनी है। और ये देखिए एकदम परफेक्ट, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, बहुत ही हेल्दी। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि मखाने कितने ज़्यादा हेल्दी होते हैं और आप इसे व्रत में बनाएंगे तो इससे पूरा दिन एनर्जी भी बनी रहती है, यानी इसका एक से दो पीस भी काफ़ी है। तो फ्रेंड्स मैंने तो इसे ठाकुर जी के भोग के लिए बना लिया है, आप अपने ठाकुर जी के लिए क्या बना रहे हैं मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। और ये देखिए अगर मैं आपको इसको तोड़कर दिखाती हूँ तो देखिए कितनी ज़्यादा सॉफ्ट और मॉइस्ट बनी है, एकदम से मुंह में घुल जाने वाली। तो फ्रेंड्स आप भी इस रेसिपी को अपने घर में ज़रूर ट्राई करें और अगर आपको हमारी रेसिपीज़ ट्राई करने के बाद पसंद आती हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें इसी तरह की और नई नई रेसिपीज़ देखने के लिए। अब कल मिलती हूँ एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए good bye, take care and thanks for watching.